सब्सक्राइब कीजिए प्रेणा न्यूस के यूट्यूब चैनल को और दबाईए बेल आइकन आके आपको क्रिकेट की खबरे मिले सबसे पहले भारत और वेस्ट इंडीज के बीच एहमदाबाद के नरेंदर मोजी स्टेडियम में तीन मैचों की वंडे इंटरनेशनल सीरीज का पहला मुकाबला खेला जा रहा था ऐसा पहली बार था जब रोहिट सर्मा विराट कोली के कप्तान थे क्योंकि विराट कोली अब किसी भी प्रारू में टीम इंडिया के कप्तान नहीं है जब एहमदाबाद में खेले जा रहे इस बंडे मैच में दोनों के बीच कप्तान और लीडर वाला तालमेल देखने को मिला दरसल वेस्ट इंडीज की पारी के 17 वे ओवर के बाद ड्रिंक्स टाइम हो गया था और जब फिर मैच सुरू हुआ तो विराट कोली और कप्तान रोहिद सर्मा ने साथ में फिल्डिंग सेट की दोनों के बीच कुछ बातें भी होई और फिर मैच सुरू हो गया इस पूरे बाके से साफ लगता है कि रोहिद सर्मा भले ही अब कप्तान है लेकिन विराट कोली अभी भी लीडर है विराट कोली इस बात को पहले ही साफ कर चुके हैं कि MS दोनी की तरह वे हमेशा एक लीडर के तोर पर टीम की मदद करते रहेंगे और ऐसा ही पहले बंडे मैच में भी देखने को मिला सब्सक्राइब कीजिए प्रेणा न्यूस के यूट्यूब चैनल को और दबाएए बेल आइकन आके आपको क्रिकेट की खबरे मिले सबसे पहले